फाइनली tecno ने लॉन्च कर दिया अपना tecno Pova 6 Pro 5G और मैंने इसकी वीडियो आपको पहले ही बना के दी थी, लॉन्च से पहले लीक्स बताया तो आपको जान के यकीन नहीं होगा कि इसके 100% लीक सच हुए हैं हमारे। जी हाँ दोस्तों, हम जो लीक वीडियो बनाते हैं ना 99 से 100% तक चीज़ सच होती है। और कमाल की बात है कि इसका प्राइस भी बिल्कुल मैच करता है। अगर आप देखना चाहते हैं ना प्रूफ के लिए तो हमारी वीडियो आपको मिल जाएगी चैनल पर, देख लीजिए, ज़्यादा पुरानी नहीं है, अभी दो तीन दिन पहले वीडियो अपलोड की थी मैंने, और उसके अंदर आप देख सकते हैं सारे स्पेसिफिकेशन और यहाँ तक की प्राइस भी मैंने आपको पहले ही बताया था और उतना ही जस्ट आया है। खैर आज की वीडियो में हम लोग कंपेरिजन करने वाले हैं Tecno Pova 6 Pro 5G और iQOO Z9 5G का, ठीक है। ये दोनों स्मार्टफोन एक ही प्राइस रेंज के अंदर आते हैं और दोनों के अंदर स्पेसिफिकेशन जो है बहुत ही पास पास, यानी कि बहुत ही ज्यादा एक जैसी आपको देखने के लिए मिल जाती है। और ये जो दोनों स्मार्टफोन है, ऐसा बिल्कुल नहीं है कि मैं आपको ये बता दूंगा कि ये वाला बेस्ट है, क्योंकि ऐसा है ही नहीं। दोनों अपनी अपनी फील्ड में अपनी अपनी जगह पे बैठ रहे हैं, किसी के अंदर प्रोसेसर बैठ रहा है, कोई Gaming के लिए बैठ रहा है, कोई कैमरा के लिए बैठ रहा है। तो आज की वीडियो में आपको पर्टिकुलर बता दूंगा मैं कि अगर आपको कैमरा के लिए लेना तो इनमें से कौन सा ले सकते हैं, Gaming के लिए लेना तो आप कौन सा ले सकते हैं, ठीक है। वो चीज़ आपको बताने वाला हूँ मैं। और इनके साथ में एक स्मार्टफोन और आता है जो कि अभी मार्च में ही लॉन्च हुआ है, Realme Narzo 70 Pro, ठीक है। ये जो स्मार्टफोन है, मैं सोच रहा था कि इसकी भी एक कंपैरिजन वीडियो बनाई जाए, तो आप लोग मुझे इस वीडियो को देखने के बाद में कमेंट बॉक्स में कमेंट करना अगर आप लोग चाहते हैं कि मैं Tecno Pova 6 Pro 5G के साथ में Realme Narzo 70 Pro 5G की वीडियो बनाऊं तो आप लोग मुझे कमेंट करके बता सकते हैं। तो हेलो दोस्तों, मेरा नाम है रोहित और स्वागत है आप सभी का एक और लेटेस्ट tech वीडियो में। दोस्तों अगर आप लोग को कंपैरिजन पसंद आया ना तो प्लीज़ यार एक लाइक करके जरूर जाना, आपके लाइक से काफ़ी ज़्यादा मोटिवेशन मिल जाती है। तो दोस्तों आज की वीडियो में हम लोग पॉइंट टू पॉइंट बात करने वाले हैं, आपको बताने वाला हूँ कि इसमें इतनी चीज़ें तो इसमें इतनी चीज़ें, ऐसे करके हम बात करने वाले हैं। और लास्ट में हम बात करेंगे कौन सा फोन बेस्ट है, कौन सी चीज़ के लिए कौन सा फोन बेस्ट है, Gaming के लिए, कैमरा के लिए आप कौन सा फोन ले सकते हैं, कौन सा फोन आपके लिए अच्छा होगा, वो सब हम लास्ट में बात करने वाले हैं। और मैं अपना ओपिनियन आपको बताऊंगा, पहले एक बात क्लियर कर देता हूँ, सिर्फ मैं अपना ओपिनियन बताता हूँ, ठीक है। मर्जी आपकी, आपको कौन सा स्मार्टफोन लेना है तो आप अपने मन से जरूर चेक करके लें, लेकिन मैं सिर्फ अपना ओपिनियन आपको दे रहा हूँ। तो चलिए स्टार्ट कर लेते हैं आज की वीडियो। सबसे पहले दोनों स्मार्टफोन्स के इनबॉक्स आइटम्स के बारे में बात कर लेते हैं, यानी कि दोनों स्मार्टफोन के बॉक्स के अंदर आपको क्या क्या देखने के लिए मिलता है, क्योंकि आजकल अडेप्टर वगैरह गायब हो रहे हैं ना बॉक्स में से, तो इसलिए ये भी जानना बहुत जरूरी है। तो देखिए दोनों स्मार्टफोन में आपको सबसे पहले एक हैंडसेट देखने के लिए मिल जाएगा, ठीक है। उसके बाद में अडेप्टर दोनों स्मार्टफोन के बॉक्स में आपको मिल जाएगा, अलग से नहीं लेना पड़ेगा, टेंशन ना लो, है ना। यूएसबी टाइप सी केबल दोनों बॉक्स में आपको मिल जाएगी, सिम इजेक्टर टूल मिल जाएगा, वारंटी कार्ड्स वगैरह देखने के लिए मिल जाएंगे, कुछ पेपर वर्क देखने के लिए मिल जाएगा, और साथ में आपको एक फोन का केस भी देखने के लिए मिल जाएगा, जो सिलिकॉन वाला होता है वैसा कुछ केस आपको देखने के लिए मिल जाएगा। तो बॉक्स के अंदर आपको ये सभी चीजें दी जाएंगी दोनों ही बॉक्स के अंदर। चलिए बात करते हैं दोनों स्मार्टफोन की डिस्प्ले के बारे में। सबसे पहले बात करेंगे Tecno Pova 6 Pro 5G की डिस्प्ले के बारे में। इसमें आपको 6.7 इंच की फुल एचडी प्लस एमोलेड डिस्प्ले देखने के लिए मिल जाएगी। इसके अंदर 120 हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट होने वाला है और इसके अंदर आपको 1300 नीट्स की पीक ब्राइटनेस देखने के लिए मिल जाएगी। इसके अंदर आपको 2160 हर्ट्ज की हाई फ्रीक्वेंसी डिमिंग देखने के लिए मिल जाएगी। अभी हाई फ्रीक्वेंसी डिमिंग क्या मैंने आपको काफी बार समझाया हुआ है। आजकल स्मार्टफोन कंपनीज ये फीचर काफी ज्यादा दे रही है। इससे होता क्या है कि देखिए हमारे हम जो लोगों के जो स्मार्टफोन होते हैं ना, वो उसकी जो डिस्प्ले होती है वो फ्लिकरिंग करती है।
हालांकि हम लोग आंख से देख नहीं पाते लेकिन वो करती है और हमारी आंख आंखों के लिए काफ़ी ज़्यादा नुकसानदायक वो होती है। तो जो डिमिंग वाली चीज़ मैं आपको बता रहा हूँ, इसकी फ्रीक्वेंसी जितनी ज़्यादा होगी उतना ही हमारी आंखों के लिए बेस्ट होगा, क्योंकि उतनी हमारी स्क्रीन जो है फ्लिकरिंग कम करेगी। और जब फ्लिकरिंग होती है ना हमारे फोन में तो हमारी आंखों पर स्ट्रेन पड़ता है, जोर पड़ता है और आंखों में सिर में काफ़ी बार दर्द भी हो जाता है फोन चलाते हुए। तो उस चीज़ को रोकने के लिए ये चीज़ दी गई है, तो ये चीज़ काफ़ी बेटर है डिस्प्ले के अंदर। अब अगर बात करें हम यहाँ पे iQOO Z9 5G की, तो इसके अंदर आपको 6.67 इंचेस की फुल एच डी प्लस डिस्प्ले देखने के लिए मिलती है। एमोलेड डिस्प्ले इसमें भी आपको मिल जाएगी, 120 हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट इसमें भी मिल जाएगा। इसमें आपको 1800 नीट्स की पीक ब्राइटनेस मिलती है और इसके अंदर आपको D T star two plus glass का प्रोटेक्शन देखने के लिए मिल जाता है। आपको बता दूं कि यहाँ पे Tecno Pova 6 Pro 5G के अंदर अभी कुछ नहीं बताया गया कौन सा ग्लास है या नहीं, मुझे लगता नहीं वैसे कोई ग्लास होगा क्योंकि कहीं पे इसकी कोई जानकारी अवेलेबल नहीं है, लेकिन यहाँ पे आपको प्रोटेक्शन के लिए एक ग्लास देखने के लिए मिल जाता है। और अब बात करते हैं स्मार्टफोन्स के प्रोसेसर के बारे में, तो tecno में आपको देखने के लिए मिलता है मीडियाटेक का डायमेंसिटी 6080 प्रोसेसर। ये प्रोसेसर एक 6 नैनोमीटर बेस्ड प्रोसेसर है। अगर वहीं बात करें iQOO Z9 5G की, इसमें आपको देखने के लिए मिलता है मीडियाटेक का डायमेंसिटी 7200 प्रोसेसर। ये प्रोसेसर 4 नैनोमीटर बेस एक प्रोसेसर है। प्रोसेसर दोनों ही अच्छे हैं, लेकिन यहाँ पे जो iQOO Z9 के अंदर प्रोसेसर दिया गया है वो बेटर है tecno वाले मोबाइल फोन से, ठीक है। तो यहाँ पे प्रोसेसर बेटर आपको मिलता है iQOO Z9 के अंदर। लास्ट में सब चीज़ कंपेयर करके बता दूंगा कि कौन सी चीज़ के लिए आपको कौन सा स्मार्टफोन चाहिए, टेंशन ना लो यहाँ पे। और अब बात करते हैं दोनों स्मार्टफोन के पावर हाउस के बारे में, यानी कि इनकी बैटरीज के बारे में। तो सबसे पहले बात करेंगे tecno की, तो tecno में आपको देखने के लिए मिलती है छह हज़ार एम एच की बड़ी बैटरी, साथ में सत्तर वोल्ट की फास्ट चार्जिंग। और कंपनी का कहना यह है कि ये पहला ऐसा स्मार्टफोन है जिसके अंदर सत्तर वोल्ट की फास्ट चार्जिंग है। वैसे मुझे भी सच में यही लगता है, मैंने आपको पहले ही बताया था जब मैंने आपको लीक्स बताए थे कि शायद ये पहले ही ऐसा स्मार्टफोन है, क्योंकि मैंने 67 वोल्ट की फास्ट चार्जिंग देखी है, 65 वोल्ट की देखी है, 70 वोल्ट की पहली बार देख रहा हूँ। आप लोग मुझे कमेंट करके बताना अगर आपने पहले कभी 70 वोल्ट की फास्ट चार्जिंग देखी है तो। और अगर वहीं पर बात करें हम iQOO Z9 की, इसमें आपको मिलती है पाँच हज़ार एम एच की बड़ी बैटरी और फास्ट चार्जिंग मिलती है 44 वोल्ट की। तो यहाँ पे अगर मैं विनर बोलना चाहूँ तो मैं बोल सकता हूँ यहाँ पे कि पोवा जो है, यानी कि tecno पोवा जो है, वो यहाँ पे विनर साबित हो जाता है। और चलिए अब थोड़ी सी बात कर लेते हैं इनके सॉफ्टवेयर के बारे में भी। तो आपको tecno के अंदर देखने के लिए मिलता है हाई ओ एस 14, जो इनकी खुद की यूआई है, और साथ में एंड्रॉइड 14 मिलता है। तो दोनों एकदम सॉफ्टवेयर एकदम लेटेस्ट वाले दिए जा रहे हैं। और अगर बात करें iQOO Z9 5G की, इसके अंदर आपको फनटच OS 14 मिलता है, साथ में एंड्रॉइड 14 देखने के लिए मिल जाएगा। तो सॉफ्टवेयर दोनों ही स्मार्टफोन्स के अंदर एकदम लेटेस्ट वाले हैं, कहीं पे कोई दिक्कत है ही नहीं। और अब बात करते हैं स्मार्टफोन्स के कैमरास के बारे में। देखिए कैमराज आजकल काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है, तो कैमरा के बारे में बात तो बिल्कुल बनती है। तो सबसे पहले बात करेंगे tecno के बारे में, तो tecno के रियर कैमरा सेटअप में आपको तीन कैमरास देखने के लिए मिलते हैं। प्राइमरी कैमरा 108 मेगापिक्सल का, सेकेंडरी कैमरा 2 मेगापिक्सल का जो कि एक पोर्ट्रेट कैमरा है, और थर्ड कैमरा एक एआई लेंस दिया गया आपको। सेल्फी के लिए इसमें आपको मिलता है बत्तीस मेगापिक्सल कैमरा। और कमाल की बात यह कि इसमें सेल्फी में भी फ्लैश दी गई है, ऊपर छोटी सी फ्लैश दी गई है जो कि सच में जलती है और जिससे आप फोटो ले सकते हैं अंधेरे में, तो ये काफी अच्छी बात है। और अगर बात करें iQOO Z9 5G की, तो इसमें आपको डबल कैमरा सेटअप देखने के लिए मिल जाता है। प्राइमरी कैमरा 50 मेगापिक्सल का जो कि ऑप्टिकल इमेज स्टेबलाइजेशन यानी कि OIS के साथ में आता है। इसके अंदर आपको सोनी का I M X eight eight two sensor देखने के लिए मिल जाता है। इसका जो सेकेंडरी कैमरा है वो 2 मेगापिक्सल का एक बोके इफेक्ट वाला कैमरा देखने के लिए मिल जाता है। फ्रंट में आपको 16 मेगापिक्सल का सेल्फी कैमरा इसमें देखने के लिए मिल जाता है। तो कैमराज के मामले में क्लियर विनर एकदम है यहाँ पे tecno. और चलिए अब बात कर लेते हैं दोनों स्मार्टफोन की रैम और इंटरनल स्टोरेज के बारे में। तो सबसे पहले बात करते हैं tecno की। इसमें आपको अप टू बारह जीबी तक की रैम मिल जाती है और बारह जीबी की इसमें वर्चुअल रैम आपको देखने के लिए मिल जाएगी। इसमें आपको L P D D R four X की रैम देखने के लिए मिल जाती है। इसके अंदर आपको इंटरनल स्टोरेज दो सौ छप्पन जीबी का देखने के लिए मिल जाएगा। और अगर वहीं पे बात करें iQOO Z nine five G की, तो इसमें आपको आठ जीबी तक की रैम देखने के लिए मिल जाती है और अप टू दो सौ छप्पन जीबी तक का इंटरनल स्टोरेज इसमें आपको देखने के लिए मिल जाता है। इसमें भी आपको जो रैम है वो L P D D R four X वाली देखने के लिए मिल जाती है। और अब बात करते हैं दोनों स्मार्टफोन के कुछ अदर स्पेसिफिकेशंस के बारे में, जैसे कि tecno के अंदर आपको 3.5 पॉइंट mm का जैक देखने के लिए मिल जाता है। इसका जो वेट है 195 ग्राम है। इसके अंदर आपको स्टीरियो स्पीकर देखने के लिए मिल जाता है। इसके अंदर I P fifty three की रेटिंग मिलती है और इसके अंदर आपको मिलता है इन डिस्प्ले फिंगरप्रिंट सेंसर। अगर वहीं पे बात करें iQOO Z9 की, तो यहाँ पे आपको 3.5 mm का जैक देखने के लिए नहीं मिलता। इसका वेट 188 ग्राम्स है। इसके अंदर भी स्टीरियो स्पीकर देखने के लिए मिल जाएगा और इसके अंदर आपको I P fifty four की रेटिंग यहाँ पे देखने के लिए मिल जाती है। तो अगर आप लोगों को हेडफोन वाला जैक चाहिए बिल्कुल, तो आप जा सकते हैं tecno पोवा की तरफ, क्योंकि आपको iQOO Z9 के अंदर हेडफोन जैक देखने के लिए बिल्कुल भी नहीं मिलेगा। और यहाँ पे जो iQOO Z9 है ना, वो स्लाइटली थोड़ा सा हल्का है क्योंकि इसमें 188 ग्राम वजन है। और अगर बात करें tecno की तो वहाँ पे 195 ग्राम वजन है, तो लगभग दो सात ग्राम का फर्क है वेट के अंदर। दोस्तों ये तो हो गया दोनों स्मार्टफोन का कंपेरिजन, लेकिन अब कुछ एडिशनल चीज जो कि आपको देखने के लिए मिल जाती है Tecno Pova 6 Pro 5G के अंदर, जैसे कि इसके अंदर आपको बैक साइड में डायनेमिक आई डिजाइन देखने के लिए मिल जाता है और इसके अंदर आपको एलईडी लाइट्स दी गई, यानी कि जैसे कि आपको देखने के लिए मिलती है ना LED light Nothing phone two A के अंदर या फिर नथिंग फोन फर्स्ट और सेकंड के अंदर, ऐसे इसके अंदर आपको एलईडी लाइट देखने के लिए मिल जाती है। इसके अंदर दोस्तों दस एलईडी बल्ब्स लगे हुए हैं और कमाल की बात यह प्रैक्टिकल भी है। मैंने आपको आ, जब मैंने लीक्स वीडियो बताया था तो मैंने बोला था कि शायद प्रैक्टिकल है या नहीं है पता नहीं है, लेकिन कंफर्म हो चुका है कि प्रैक्टिकल है। प्रैक्टिकल का मतलब ये है कि जब नोटिफिकेशन आएगी तभी ब्लिंक होने वाली है, आप चार्जिंग लगा लगाएंगे तभी ब्लिंक होगी, और अगर आप साउंड बढ़ाते हैं तभी ब्लिंक होगी। तो अलग अलग तरीके से लाइट जो है ब्लिंक होने वाली है, आपको नोटिफिकेशन देने वाली है। काफी कमाल की बात है। और पता है ये भी जा रहा है कि इसके अंदर आपको जैसे आईफोन के अंदर डायनेमिक आइलैंड मिलता है देखने के लिए, ऐसे यहाँ पे आपको डायनेमिक आइलैंड की तरह एक चीज देखने के लिए मिल जाएगी। जब कॉल्स वगैरह आएंगी, मैसेज आएंगी, तो वहां पे स्क्रीन पे फ्लोटिंग होकर आपको दिखने वाला है। तो काफी कमाल के फीचर आपको देखने के लिए मिल जाते हैं Tecno Pova 6 Pro 5G के अंदर। तो दोस्तों आप लोग अब दिल थाम के बैठ जाओ, क्योंकि अब बात आ चुकी है पैसे की, यानी कि प्राइस की, कौन सा फोन कितने पैसे में आता है। तो सबसे पहले बात करेंगे Tecno Pova 6 Pro 5G की। तो इसमें आपको देखने के लिए मिलता है क्या, आठ जीबी रैम, दो सौ छप्पन जीबी का इंटरनल स्टोरेज, उन्नीस हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपये में। वहीं पे बात करें iQOO Z9 5G की, तो इसमें आपको आठ एक सौ अट्ठाईस वाला वेरिएंट मिलता है उन्नीस हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपये में। तो आपको उन्नीस हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपये में iQOO में मिल रहा है सिर्फ एक सौ अट्ठाईस जीबी रैम, तो दोनों में सेम है। और अगर वहीं पे बात करें tecno की, वहाँ पे आपको मिला दो सौ छप्पन जीबी, ठीक है। और अगर आप लोग जाते हैं सेल के अंदर, इसकी पहली सेल लगने वाली tecno की, आपको बता दूं कि देखिए iQOO तो खरीदने के लिए अवेलेबल आप जाकर खरीद सकते हैं, ठीक है, आपको आसानी से अमेजोन में मिल जाएगा। अगर वहीं पे बात करें tecno की, तो tecno की पहली सेल लगने वाली है चार अप्रैल में, ठीक है, चार अप्रैल में अमेजोन से आप इसको बाय कर सकते हैं दोपहर को बारह बजे। वहां पे ये स्मार्टफोन आपको लगभग अट्ठारह हज़ार के आसपास मिल जाएगा, यानी कि आपको दो हज़ार का डिस्काउंट देखने के लिए मिल जाएगा इसी स्मार्टफोन में, इस वेरिएंट के अंदर, ठीक है। तो जाकर आप इसको परचेस कर सकते हैं चार अप्रैल को, याद रखना दोपहर बारह बजे।
अब बात करते हैं भाई बेस्ट स्मार्टफोन कौन सा कौन सा लें हम। तो आप लोगों ने कंपैरिजन तो देख लिया है अपने आप से, ठीक है। अब मैं आप लोगों को अपना ओपिनियन देने वाला हूँ एक सिर्फ के कौन सा बेस्ट किसके लिए रहने वाला है। अगर आप लोग एक सेल्फी लवर हैं, यानी कि फोटो लवर हैं, आपको सेल्फी लेनी है या फिर फोटो अच्छे खींचना आपको पसंद है, आपको फोटो बहुत ज़्यादा लेते हो फ़ोन से, तो भाई आप लोग जाना tecno Pova 6 Pro की तरफ, ठीक है। बेस्ट फोन है, कैमरा बेहतर है एकदम। बैक साइड का कर ले बात हम या फिर बात कर लें फ्रंट साइड की, दोनों में अच्छे कैमरे दिए गए हैं, ठीक है। अगर आप गेमिंग करते हैं तो मैं आपको रिकमेंड करूंगा आप iQOO Z9 5G की तरफ जा सकते हैं। अगर आप नॉर्मल गेमिंग करते हैं तो आप tecno Pova भी ले सकते हैं, ऐसी बात नहीं, लेकिन आपको थोड़ी ज़्यादा अच्छी हैवी गेमिंग करनी है ना, आप अच्छी हैवी गेमिंग करते हैं, बहुत ज़्यादा देर तक गेम खेलते हैं, तो आपको रिकमेंड करूंगा तो आप लें iQOO Z9, क्योंकि इसका जो प्रोसेसर है फोर नैनोमीटर बेस एक तो, दूसरी बात सेवन टू डबल जीरो है जो कि काफ़ी हद तक काफ़ी परफॉर्मेंस में अच्छा है सिक्स जीरो एट जीरो के जो कि आपको दिया गया है tecno के अंदर। तो मैं आपको रिकमेंड करूंगा आप iQOO Z9 ले अगर आप गेमिंग के लिहाज से ले रहे हैं, ठीक है। और ओवरऑल अगर आपको गेमिंग नहीं करनी है ना तो फिर आप कोई सा भी ले लीजिए। मैं आपको देखिए अगर आपको गेमिंग नहीं करनी है तो मैं आपको एक रिकमेंडेशन दूं, अगर गेमिंग ही नहीं करनी है सिर्फ, बाकी आप काम करना है सिर्फ गेमिंग नहीं करनी, तो मैं आपको रिकमेंड करूंगा आप tecno का स्मार्टफोन ले लीजिए, बेस्ट है एकदम, क्योंकि एकदम अच्छी सी लुकिंग है, मतलब गुड लुकिंग है एकदम। पहली बात तो अच्छी है कि आप गुड लुकिंग देखने के लिए मिल जाता है स्मार्टफोन, काफ़ी अच्छा डिजाइन बैक में दिया गया है ना, वो एलईडी लाइट दी गई है इसके अंदर, ठीक है ना, और डायनेमिक आई डिजाइन दिया गया है, तो काफ़ी अच्छी लुक इसमें आपको दी गई है। साथ में बेस्ट स्मार्टफोन है हर मामले के अंदर, बैटरी छह हज़ार एम एच की मिलती है, सत्तर वोल्ट की फास्ट चार्जिंग दे दी गई है, तो अच्छी अच्छी खासी बैटरी मिलती है, कोई दिक्कत आपको नहीं आएगी। तो अगर आप गेमिंग के लिहाज से देखें तो आपको रिकमेंड करूंगा iQOO Z9, और बाकी काम के लिए सबके लिए आप जा सकते हैं किसके पास, आप जा सकते हैं Tecno Pova 6 Pro 5G के साथ। ये वीडियो कोई भी स्पॉन्सर्ड नहीं है, आप लोगों का मन है जो आप चाहें वो खरीद ले, मैंने अपना ओपिनियन आप लोगों को बता दिया है। दोस्तों आज की वीडियो में सिर्फ इतना ही है। अगर आप लोग देखना चाहते हैं review Tecno Pova 6 Pro 5G और साथ में Realme Narzo 17 Pro 5G का, कमेंट करके जरूर बता दो, बहुत जल्द आपके लिए वीडियो लेकर मैं आ जाऊंगा। आज की वीडियो में सिर्फ इतना ही। अगर आप लोग स्मार्टफोन के लॉन्च होने से पहले उनके लीक्स जानना चाहते हैं, उनके प्राइस, उनके फोटोज, उनके लीक्स, उनके रेंडर्स, उनके स्पेसिफिकेशन सब कुछ जानना चाहते हैं तो चैनल सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबाना बिल्कुल मत भूलना। आज की वीडियो में इतना ही। वीडियो को लाइक करना, वीडियो को शेयर करना, चैनल अपने सब्सक्राइब करके बेल आइकन ऑन कर लो। मिलूंगा आप लोगों से ऐसी किसी के नेक्स्ट tech review में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।